कौमोद्यकी भगवान विश्णु और भगवान कुष्णु द्वारा चलाये जाने वाला गदा हतिया जो दुश्मनों को कुचलने में सक्षम है भगवान स्रीकुष्ण ने इससे दानव तंतवक्र का वद किया था कौमोद्यकी स्रीकुष्ण की गदा का नाम है अलवार संतों की परंपरा में भूतत तलवार को कौमोद्यकी का अवतार बताया गया है चित्रों में विश्णु को दाहिने हाथ में गदा धारन करते हुए दिखाया जाता है वही कुछ शिल्पों में कौमोद्यकी गदानारी गदादेवी के रूप में मिश्नु के बराबर खड़ा दिखाया जाता है श्रीकृष्ण को भी मिराट रूप में कवमोद की धारन करते हुए दिखाया गया है इसे मत्स्य, पुर्म, वराह और नर्जीह के हाथ में भी दिखाया जाता है महा भारत के अनुसार वरूल नेश्रीकृष्ण को कवमोद की प्रदान की थी यह तथ्य अध्याद है कि कवमोद की को उसका नाम कहां से मिला कुछ कथाव के अनुसार उसे कुमुद याने निले रंग के कमल से यह नाम प्राप्त हुआ है वही अन्यवर्ननों के अनुसार उसे यह नाम विश्नु के लिए प्रयूक्त एक विशेशन कोमोदक से प्राप्त हुआ है